स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, धरती पर shrinivasa स्वामी के रूप में shrihari विष्णु अवतरित होते हैं और उनका विवाह देवी पद्मावती के साथ होता है। लेकिन क्या आपको पता है, आज भी आप shrinivasa स्वामी के जो चरण हैं आप देख सकते हैं। आखिर कैसे ये संभव है? आज के इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले आपके अपने YouTube channel subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। ये बात उस समय की है जब पद्मावती संग shrinivasa का विवाह हो जाता है। उसके बाद shrinivasa देवी पद्मावती के संग अगस्त्य मुनि के आश्रम में जाती है। उस वक्त देवी लक्ष्मी भी लौट चुकी होती है। इसके बाद shrinivasa स्वामी वेंकटेश्वरा, देवी पद्मावती और देवी लक्ष्मी एक साथ वेंकटेगिरी पर चढ़ते हैं, यानी सात पर्वत पर जाते हैं। उस वक्त shrinivasa स्वामी के जो चरणों के निशान हैं वो वहाँ पर रह जाते हैं। आज भी जो बालाजी तिरुपति का मंदिर है वहाँ shrinivasa स्वामी के चरणों के निशान मौजूद है। आप वहाँ पर shrinivasa स्वामी यानी साक्षात shrihari विष्णु के चरणों के दर्शन कर सकते हैं और उसको छू भी सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमो नारायणा।